हेलो दोस्तों, आपके सामने एक पिक्चर दिखाई दे रही है। मुझे लगता है कि आ, बताने की जरूरत नहीं है कि कौन है, बट स्टिल Amitabh Bachchan जी है, ठीक है। और इनके शेयर से रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं आज, है ना। अब ये भी पैसा कमाते हैं तो ऑब्वियस सी बात है, सबको पैसे से पैसा और पैसा बनाने की हमेशा इच्छा रहती है, ठीक है ना। और ये भी उन्हीं उन्हीं में आते हैं। तो स्टॉक्स मार्केट में ये मोस्टली सारे एक्टर्स हो, एक्ट्रेसेस हो, सब इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। तो Amitabh Bachchan जी ने भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रखा है। कौन सी कंपनी है, ठीक है ना, उससे रिलेटेड बातें करेंगे, क्या लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए। रिकमेंडेशन नहीं है बट एक आइडिया देता हुआ नजर आऊंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे इस शेयर से रिलेटेड, बट उससे पहले हमेशा से आ, आ, आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे channel I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है और चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। जब सीखने पे फोकस करोगे पैसा अपने आप बनेगा। और सीखने के लिए क्या है, वीडियोस। यहाँ पर देखिए, कल आपको बताया था कि आ, आपको स्मॉल कैप का पूरा बताया था कि यहाँ से रिकवर होता हुआ नजर आएगा और भाई उसी लेवल को टच करके, है ना, हमारा जो इंडेक्स है वो ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ नजर आया, उस ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया। तो उस लेवल को आके आप देखना, आपको समझ में आ जाएगा स्मॉल कैप में क्या कहा गया था और क्या हुआ। तो मोस्टली जितनी बार भी मार्केट में गिरावट हुई है, हमने आपको पहले ही बता दिया यहाँ से बाउंस बैक होगा और वहीं से ही बाउंस बैक हुआ। उसकी ताकत क्या है, उसकी ताकत क्यों पता चल जाता है, वो पता चल जाता है टेक्निकल के बेसिस पे, वो पता चल जाता है हमारी स्टडी के बेसिस पे, वो पता चल जाता है ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस के बेसिस पे। तो आपको भी सेम एक्सपीरियंस प्लस में सीखना है, है ना, कि सीख के ही एक्सपीरियंस आएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो सीखने के लिए double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, किस लिए लेना है, किस लिए बेचना है, तो वो सब चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बात करते हुए नजर आते हैं। जाके देखिए आ, हमारे कोर्स को और सीखने की कोशिश करेंगे तो अच्छा पैसा बनेगा, बट एक साल का एक्सपीरियंस लगेगा सीखने के बाद। जो पढ़ाया उसके हिसाब से एक साल मेहनत कर लेंगे तो पैसा बन जाएगा। पच्चीस हज़ार रुपये की कोर्स की फीस है। आप कहेंगे महंगा है, बट महंगा नहीं है, बड़ा सस्ता है। पच्चीस हज़ार रुपये की कोर्स की फीस है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ यहाँ पर दिया जाता है। इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी साथ में काम करना है और अच्छा पैसा बनाना चाहते हो तो इन अच्छे शेयरों में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए, है ना, हमसे बात करके देखिए, जो हमारे बीच में बनेगा वो हम यहाँ पर आगे बढ़ लेंगे। और बाकी सीखते रहिए, है ना, सीखने के लिए वीडियोस भी है बहुत सारी, बट वीडियोस में बारीकियां नहीं सिखाई जाती, बारीकियां यहाँ पर कोर्स में। तो हम जिस शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, जिसमें Amitabh Bachchan जी ने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है, उसका नाम क्या है, उसका नाम है D P wire limited के लिए। तो किस प्राइस पे लिया है वो एक आइडिया लगाएंगे, ठीक है। क्या आ, वो लॉस में है प्रॉफिट में है, उससे बारे में बात करेंगे और क्या हमें लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो सबसे पहले मार्केट कैप की बात करें, देखिए जब मैं हम हमेशा कहता हूँ जब बड़े लोग इन्वेस्ट करते हैं ना, कोई रिलायंस कोई टाटा में यहाँ पर इन्वेस्ट नहीं करना चाहता, ठीक है ना, वो हमेशा छोटी कंपनी को ही ढूंढते हैं क्योंकि छोटी कंपनी ही आपका पैसा बनाएगी। तो देखिए जब Amitabh Bachchan जी ने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है तो किस कंपनी में किया है, 859 करोड़ रुपीस वाले माइक्रो कैप शेयर में यहाँ पर इन्वेस्ट किया है, ठीक है ना। तो छोटी कंपनी में ही सब इन्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले उन्होंने के पास है या नहीं, तो यहाँ देख लीजिए, अमिताभ हरिवंश राय बच्चन, है ना, अमिताभ हरिवंश राय बच्चन जी ने यहाँ पर क्या है इन्वेस्ट किया है। देखिए यहाँ पर हम बात करें तो बहुत पुराने टाइम से ये लेके बैठे हुए हैं, ठीक है ना। दो हज़ार, यहाँ से थोड़ी सी हिस्सेदारी यहाँ पर इन्होंने कम करी थी, फिर दोबारा ये हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ते हुए, तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि पहले अच्छे पैसे कमाए, प्रॉफिट बुक किया, फिर दोबारा इन्वेस्ट किया। तो इसी तरीके से चीज़ें चलती है। क्या आप करते हो इस चीज़ को यहाँ पर कमेंट करके बताइएगा कि आ, आप छोड़ देते होगे, एक कंपनी में इन्वेस्ट किया है ना, प्रॉफिट बुक किया, उसके बाद छोड़ दिया दूसरी की तरफ, आप देखते नहीं हो कि आपका दूसरा वही शेयर दोबारा और ऊपर भाग रहा है, तो उस चीज़ को भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है। कंपनी करती क्या है, Manufacturing of steel wires, plastic product, lying, uh, lying of plastic uh, uh, films, acting as a commission agent and generation of power through windmills। तो अलग-अलग चीज़ों में यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है, है ना। एज वेल एज यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर इनका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है उसमें ये सारी की सारी चीज़ें, film sheets, spring steel wires and galvanized steel wires, P film से रिलेटेड जितने भी यहाँ पर uh, ये वायर्स होती है वो सब चीज़ें बनाती है। 94% इंडिया आउटसाइड से 6% का यहाँ पर रेवेन्यू लगभग होता हुआ दिखाई देता है। वायर से 84, बाकी अलग अलग चीज़ों से 14.2%। क्लाइंट की बात करें तो बड़े बड़े इनके क्लाइंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना। और कैपेसिटी की बात करें, अच्छी खासी कैपेसिटी है, जियोग्राफिकल प्रेजेंस यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। कंपनी की वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको पूरा एक आइडिया लग जाएगा कि कंपनी के प्रोडक्ट्स कौन से हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग शीट्स, स्प्रिंग स्टील वायर्स, है ना, ये सारे वायर्स और ये अलग अलग चीज़ें ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है। और आप देख ही रहे हैं भारत किस तरफ बढ़ रहा है, और जब भारत बढ़ रहा है खपत होगी, दूसरों को एक्सपोर्ट भी कर रहा है, तो ये सारी की सारी चीज़ें उसी तरीके से काम होती हुई नजर आएगी। तो अच्छी कंपनी यहाँ पर दिखाई देती है। फंडामेंटली बेसिस पे कंपनी के बारे में जान लिया, फंडामेंटल अच्छे है या नहीं वो देख लेते हैं। तो अभी प्राइस चल रहा है 555, ठीक है, 20 का पी है, इंडस्ट्री का पी 22 का है, ना तो महंगा है ना सस्ता है, और पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, हमेशा कहता हूँ। आरओसी ये काफी अच्छा है, आरओई भी ठीक ठाक यहाँ पर नजर आता है। और यहाँ पर देखिए 555 और यहाँ पर देखिए 1081, तो इंट्रिंसिक वैल्यू लगभग डबल दिखाई देती है, इस चीज को भी देखना है। हाई 681 का लगाया था, ठीक है ना, अठारह परसेंट का लगभग ये डेट भी देती हुई नजर आती है, पॉइंट वन एट परसेंट के आसपास का, ठीक है ना। और यहाँ पर बुक वैल्यू से काफी ऊपर चल रहा है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। कोई प्लेजिंग नहीं है, फेस वैल्यू दस की यहाँ पर नजर आती है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख लेते हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे दो हज़ार सत्रह से यहाँ पर आप देखेंगे तो सिक्सटी टू से किस तरीके से यहाँ पर भागता हुआ नजर आया है वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए। कौन कुछ नहीं है, सारे प्रॉज ही प्रॉज दिखाई देते हैं। स्टील के बिजनेस में है और यहाँ पर देखिए कंपनी के नंबर, कंपनी के नंबर की बात करें अच्छे खासे यहाँ पर नंबर दिखाई दे रहे हैं, बट स्टिल ईयरली बेस पे जाओगे सेल्स तो सेल्स लगातार घटती हुई नजर आ रही है, जो कि एक नेगेटिव बात है, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, ठीक है, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ देख, देख लीजिए लगातार घटते हुए नजर आ रहे हैं, ये अगेन नेगेटिव बात है। मार्जिन की बात करें वो घटते हुए नजर आ रहे हैं, ये भी नेगेटिव बात है, है ना। ईपीएस कम होता हुआ नजर आ रहा है और नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर कम है। और जब इस तरीके की नेगेटिविटी होती है तो उसी तरीके के शेयर को पीसा जाता है, ठीक है। बहुत कम होता है कि भगाया जा रहा है ऐसे शेयरों को, बट वहां पर पिटाई ज्यादा होती है, सेवेंटी एटी परसेंट लगभग, ठीक है ना। और ईयरली बेसिस पे बात करें तो ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, सेवेंटी सिक्स से यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, बेहतरीन यहाँ पर कंपनी ने काम किया है, है ना। ऐसी कंपनी अगर आपको कम टाइम में मिल जाए कि जो इस तरीके का परफॉर्म कर रही है तो यहाँ पर पैसे बनाने दस बीस गुना पैसे अच्छे खासे बनते हैं, बट यहाँ पर कम टाइम में जल्दी पता चले कि ये करने वाले हैं, ऐसी कंपनी में पता करना बहुत मुश्किल हो जाता है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स है, बोरोइंग थोड़ी बहुत है कंपनी के पास। कैश की बात करें तो कंपनी के पास अच्छा खासा यहाँ पर हम बात करें तो तीन करोड़ के आसपास का कैश भी है, पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं। और यहाँ पर प्रमोटर्स की बात करें तो प्रमोटर्स के पास 74% के आसपास, 75% के आसपास के शेयर्स है, ठीक है, जो कि अच्छी होल्डिंग मानी जाती है। एफ आईज की बात करें तो एफ आईज यहाँ पर हिस्सेदारी रखते नहीं है। और पब्लिक की बात करें तो पब्लिक यहाँ पर 25% के आसपास यहाँ पर नजर आती है, जिनमें से यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ एच एन आईज है जिनके पास 1.20, Amitabh Bachchan जी के पास 1.93% के शेयर है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है। यहाँ पर देखिए अमिताभ हरिवंश राय बच्चन, यहाँ पर इन्होंने 8 दिसंबर को इस प्राइस पे यहाँ पर बेचा भी है, ठीक है। छोटी मोटी क्वांटिटी यहाँ पर इस प्राइस पे बाइंग भी करी है, तो बाइंग सेलिंग ऐसे लगी रहती है, उस चीज़ को आप देख सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा और अंदर जाना चाहते हैं तो यहाँ पर इन पर क्लिक कर लीजिए तो डीपी वायर आपको समझ में आ जाएगा कि किस भाव पे पड़ा हुआ है। आ, तो यहाँ पर आप देख लीजिए 2018 से पड़ा हुआ है इनके पास, ठीक है ना। डीपी वायर की अगर हम यहाँ पर हिस्ट्री जान लेते हैं चार्ट पे तो कब से है, तो यहाँ पर 2018 है, तो बहुत बेहतरीन पैसा बनाया है इन्होंने इस पर्टिकुलर शेयर में, जो कि हम यहाँ पर देख भी चुके हैं। 2018 से है तो लगभग लगभग किस प्राइस पे होगा, तो लगभग लगभग पचास साठ रुपए के भाव के बीच में यहाँ पर इनके पैसे हैं, तो लगभग 10 गुना से ज़्यादा यहाँ पर इनके पैसे बन चुके हैं, तो अच्छा खासा प्रॉफिट इन्हें इस टाइम में हो चुका है, तो अच्छी बात है, ठीक है। अब चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं, चार्ट कह क्या रहा है, ठीक है, और क्या हो सकता है इस पर्टिकुलर शेयर में, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना। हमेशा की तरह इन वीडियोस को जाके देखिए, सीखिए, इस कोर्स को करके यहाँ पर सीख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, D P wire limited से रिलेटेड हम बातें करते हैं। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कंपनी के नंबर इंप्रेसिव आ नहीं रहे हैं, ठीक है, सेल्स वगैरह यहाँ पर गिरती हुई नजर आ रही है। और जब इस तरीके से होता है तो शेयर को क्या है, यहाँ पर पीसा जाता है, ठीक है ना, मतलब गिराया जाता है। अभी तो यहाँ पर क्या है, बुल मार्केट चल रही है, मार्केट काफी अच्छी है, तो इस वजह से क्या हो रहा है कि यहाँ पर शेयर ज्यादा गिरा नहीं है। अदरवाइज इस शेयर, अगर ये बियर मार्केट में होता तो इस शेयर को यहाँ पर लगभग लगभग तीन सौ रुपए के आस, साढ़े तीन सौ, चार सौ के बीच में ये शेयर चल रहा होता, बट अभी मार्केट अच्छी है तो इस तरीके से यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है, कोई इशू नहीं है। अब क्या है, क्या लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए, रिकमेंडेशन नहीं है, अपने यहाँ पर लेवल्स बताते हुए नजर आऊंगा, उसके बेसिस पे आप यहाँ पर क्या करिएगा, यहाँ पर देख लीजिएगा कि आपको एग्जैक्टली करना क्या है। तो सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर कोई यहाँ पर बान-, आ, खरीदने के बारे में सोच भी रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर ये थ्री सी पैटर्न यहाँ पर ब्रेकआउट होगा। थ्री सी पैटर्न में यहाँ पर पाँच सौ छियासठ के आसपास की बाइंग बनेगी और स्टॉप लॉस की बात करूं तो लगभग छह सात रुपए का, तो इसी को रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी कह देते हैं कि छह सात रुपए का यहाँ पर दस रुपए का मान के चलिए एक आपका पर शेयर पे यहाँ पर लॉस, ठीक है ना, यहाँ पर स्टॉप लॉस हो गया। और बात करें अगर यहाँ से भागना शुरू हुआ तो ये शेयर का टारगेट है सिक्स सेवेंटी सेवन। अभी मुझे क्या नजर आता है, अभी मुझे नजर आता है कि ये शेयर इस पर्टिकुलर जोन में कंसोलिडेशन करता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है ना, यहाँ पर भगाया गया है, बट यहाँ पर याद रखिएगा प्रॉफिट बुकिंग आती हुई नजर आएगी बार बार, ठीक है ना, बार बार यहाँ प्रॉफिट बुकिंग आएगी जब तक कि यहाँ पर कंपनी के नंबर अच्छे नहीं आ जाए। और मुझे क्या लग, नजर आता है, मुझे नजर आता है कि एक दो क्वार्टर कंपनी परफॉर्म नहीं करने वाली, तो एक दो क्वार्टर परफॉर्म नहीं करेगी और अगर नेगेटिव बाई चांस और नेगेटिव नंबर आ जाते हैं तो फिर इसे नीचे जाने से भी कोई नहीं रोक सकता। तो अभी फिलहाल की डेट में, ठीक है ना, एक इससे भी अच्छे अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर यहाँ पर पड़े हुए हैं, किसी बड़े आदमी ने यहाँ पर शेयर को ले रखा है, ठीक है ना, उन्होंने उससे पैसे बना लिए, आप उससे पैसे बना पाओगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो इसलिए किसी के कहने पर, कितने बड़ा इन्वेस्टर हो या कोई छोटा इन्वेस्टर हो, किसी के कहने पर लेना नहीं है, किसी के कहने पर बेचना नहीं है। खुद की स्टडी के बेसिस पे, खुद की नॉलेज के बेसिस पे, खुद के ड्यू डिलीजेंस के बेसिस पे अगर आप चीज़ों को लेंगे, खरीदेंगे, बेचेंगे तो आपका प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा, ठीक है ना। अगर ये शेयर नीचे जाता है, Amitabh Bachchan जी स्टिल यहाँ पर प्रॉफिट में रहेंगे, बट अगर आप यहाँ पर ले लेते हो और अगर शेयर नीचे आ जाता है तो कहीं ना कहीं आप लॉस होते हुए नजर आएगा। तो टाइम पे लॉस बुक करना, टाइम पे प्रॉफिट बुक करना, वो सब चीज़ें। बाकी ये नेगेटिव कैंडल थी, ठीक है ना, इस नेगेटिव कैंडल में की वजह से यहाँ पर चीज़ें और नीचे आई। तो ये टेक्निकल को कुछ टर्म्स है जो कि आपको यहाँ पर समझने चाहिए।
तो सीखोगे तो पैसा बनाओगे, और सीखने के लिए हमेशा की तरह कहता ही हूँ, इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए, साथ में सीखिए। सीखेंगे तो पैसा बनेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा, है ना। सीखने के बाद भी एक साल का एक्सपीरियंस आपको लेना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग फिर यहाँ पर आप पता कर पाओगे कि D P WIRES को किस लेवल पे लेना चाहिए, कैसे यहीं पर ही लेके यहाँ पर छोटा सा स्टॉप लॉस लेके लेना चाहिए। क्यों मैं कह रहा हूँ कि यहाँ से अभी पॉजिटिविटी दिखाई नहीं देती, मुझे लगता है कि यहाँ से शेयर और नीचे आ सकता है, तो उसके पीछे कोई ना कोई शायद रीजन होगा या मेरा एक्सपीरियंस कह रहा होगा। स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, God bless.